आजकल मुझसे हर कोई एक सवाल कर रहा है। सब पूछ रहे हैं कि तुझे ऑफिस में कोई स्ट्रेस तो नहीं, काम की कोई ज्यादा टेंशन तो नहीं। मैं समझ तो गई थी कि सभी लोग मुझसे ये सवाल क्यों पूछ रहे हैं। जवाब तो मैंने दे दिया था कि ऐसा कुछ नहीं है, सब बढ़िया चल रहा है। फिर अकेले में बैठ मैंने इस चीज के बारे में सोचा तो मैं खुद सोच में पड़ गई, क्या वाकई? चलिए आपको आज एक ऐसी खबर बताती हूँ जिसे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे, या ये भी हो सकता है कि आपने ये न्यूज़ देख ली हो, इसे हल्के में लेकर ही टाल दिया हो। आज हम इसकी चर्चा करने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार, मैं हूँ ज्योति राघव और आप देख रहे हैं Janta Darbar News. तनाव कर देगा आपकी जिंदगी को तबाह, आपके दिल को कमजोर कर सकता है तनाव, यहां तक कि आपकी जान भी ले सकता है तनाव। आज की ये खबर आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। काम का बढ़ता बोझ और तनाव किस कदर एक जिंदगी को निगल सकता है। एक छब्बीस साल की होनहार लड़की एना, जो Ernst and Young Services Private Limited में काम करती थी, चार्टर्ड अकाउंटेंट एना ने तनाव के चलते अपनी जान गंवा दी। एना की कंपनी ज्वाइन करने के मात्र चार महीने बाद ही मौत हो गई। बताया जा रहा है कि पिछले चार महीने से वह लगातार काम कर रही थी, जिसके चलते उस पर काम का दबाव और तनाव काफी बढ़ गया था। गंभीर तनाव से जूझती एना को थकान और बेचैनी महसूस होने पर अस्पताल में भर्ती करवाया गया। डॉक्टरों ने उसकी गंभीर हालत को देखते हुए तुरंत इलाज शुरू किया, लेकिन दुर्भाग्यवश वह कार्डियक अरेस्ट की शिकार हो गई थी और एना की मौत हो गई। एना की इस दुखद मौत ने सभी को झकझोर कर रख दिया था। हालांकि ये खबर लोगों के सामने तब आई जब एना की मां का एक लेटर सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ, जिसमें उन्होंने यह दावा किया कि ऑफिस के प्रेशर की वजह से एना की जान चली गई। उन्होंने अपने लेटर में लिखा कि कंपनी में जान के सिर्फ चार महीने बाद ही ओवर वर्क प्रेशर के कारण एना की मौत हो गई। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा कि एना की मौत के बाद उनके अंतिम संस्कार में ऑफिस की तरफ से कोई शामिल तक नहीं हुआ। इस खबर के सामने आने के बाद से ही सोशल मीडिया पर वर्क प्रेशर को मेंटल हेल्थ चर्चा का विषय बन चुका है। इस खबर के सामने आने के बाद से ही सोशल मीडिया पर वर्क प्रेशर और मेंटल हेल्थ चर्चा का विषय बन गया है। यह घटना सिर्फ एक दुर्घटना नहीं बल्कि एक चेतावनी है। तनाव की गंभीरता को नजरअंदाज करना जानलेवा साबित हो सकता है। क्लिनिक हेल्थ एक्सपर्ट्स और सोशियोलॉजिस्ट डॉक्टर ने बताया कि तनाव हमारे स्वास्थ्य के लिए बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। इसका असर न केवल मानसिक स्थिति पर बल्कि शरीर के कई अंगों पर पड़ता है।
डॉक्टर का कहना है कि लगातार काम का तनाव, व्यक्तिगत और पेशेवर जीवन में संतुलन न बिठा पाना, सोशल और फाइनेंशियल स्थिति के सभी कारण तनाव को और बढ़ाते हैं। और जब यह तनाव शरीर और दिमाग पर हावी हो जाता है तो यह दिल से जुड़ी बीमारियों और कार्डियक अरेस्ट जैसे खतरे पैदा कर सकता है, जिस कारण आपकी जान भी चली जाती है। और यह सिर्फ एक लड़की की मौत नहीं, ना जाने कितने ही ऐसी जानें चली जाती है जिसका अंदाजा भी शायद आपको ना हो, बल्कि हमारे समाज में बढ़ते तनाव और मानसिक दबाव की एक गंभीर चेतावनी है। आखिर कहाँ जा रहे हैं हम? इस घटना ने सवाल खड़े कर दिए हैं कि आखिर क्यों युवा प्रोफेशनल, खासकर महिलाएं, तनाव के इस खतरनाक दौर से गुजर रही है। क्या यह परफेक्शनिस्ट बनने का दबाव है या फिर समाज द्वारा निर्धारित मापदंडों को पूरा करने का जुनून? आखिर यह है क्या? क्या आगे बढ़ने की दौड़ में हमने अपनी जान की परवाह करनी ही छोड़ दी है, जिसके चलते ना जाने हम कितनी ही बीमारियों की जकड़न में आ गए हैं और कभी भी हमारे साथ कोई भी अनहोनी हो सकती है। लेकिन हमें यह बात पता कब चलेगी, कब समझ में आएगा? इससे बचने का सिर्फ एक ही तरीका है, तनाव को अपनी जिंदगी पर हावी मत होने दीजिए। याद रखिए, चुनौतियां आती हैं लेकिन उनके साथ समाधान भी होते हैं। मानसिक शांति और संतुलन के लिए हर दिन थोड़ा समय खुद के लिए निकालें, गहरी सांसें लें, मुस्कुराएं और खुद को यह याद दिलाएं कि आप हर स्थिति से निपटने में सक्षम हैं। सही जीवन शैली और सकारात्मक सोच से हम तनाव को मात दे सकते हैं और खुशहाल जीवन जी सकते हैं। अंततः मानसिक स्वास्थ्य की देखभाल आपकी प्राथमिकता होनी चाहिए, क्योंकि स्वस्थ मन ही स्वस्थ जीवन की कुंजी है। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए Janta Darbar News. नमस्कार।